सल्मान खान के रियाल्टी शो विक बोस सत्रा में यह हफ्ता कंटेस्टन के लिए काफी ज़्यादा ज़रूरी है इस हफ्ते घर में जो जो कंटेस्टन टिक गए वहसी दे फिनाले वीक में एंट्री कर लेंगे इसी वज़े से कोई भी नोमिनेशन की रडार पर नहीं आना च जाता मेकर्स ने इस हफ्ते नोमिनेशन में घरवालों को टोर्चर टास्क दिया लेटेश्ट एपिसोड में टीम यानि मुनबबर फारुकी अभिशेक कुमार मनारा चोपड़ा और अरुन मसेटी टोर्चर जहिलते हुए नजर आए लेकिन अब इस टास्क में बड़ा उलटफेर कर दिया बिगबोस ने अपनी एक चाल्से टीम भी यानि विकी जैन अंकित और लोखंडे इसा मालविया और आईसा खान को नॉमिनेशन में डाल दिया आप भी देखे बिगबोस का ये नया पिरोमो अपनी बारी आने से पहले ही ये लोग मिर्च मसाले छिपाते नजर आए इतना डर था तो किया क्यों यह सब फिनाले के इतने करीब ये सरासर नाइनसाफी है और बिलकुल नामनसूर है अब जिनके साथ नाइनसाफी हुई है आप ही लोग फैसला लेंगे कि आज करना क्या है दर जो बटा अब जो दर इसकों करें थे उनको दिलाएंगे हर किसी को फिनाले वीक में जाना बहुत ज़रूरी मैं अपने लिए तो चाहूंगा कि मैं लड़ू और उनको वहां से निकालवा देंगे क्या है फैसला आपका उनको ये चीज फेस करनी चाहिए बता दे कि विपोस 17 में ये आखरी विकेंड का वोर आने वाला है जिसके बाद घर में डबल इविक्षन होगा यानि इन चारों में से कोई दो कंटेक्षेंट सीदे घर से बहार हो जाएए आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं हमें कमेंट का जरूर बताएं देखते रहिए जनले टाइम्स